पहले किया रिलीज अब खरीदने की बेता भी एक इंग्लिश खिलाडी को हर हाल में खरीदना चाहती है CSK आक्शन से पहले ही CSK का एलान जितना महांगा मिले खरीद देना धोनी को हर हाल में देनी है लियोनेल मैसी जैसी टीम धोनी को हर हाल में देनी है लियोनेल मेसी जैसी विदाई दुनिया के जुबान पर इन दिनों सर्थ एक ही नाम है लियोनेल मेसी जिन्होंने अपने आखरी फुटबॉल वाल्ल कप में ना सिर्फ अरजेंटीने को 36 साल बाद वाल्ल चैंपियन बनाया बिल्कि अपना सपना भी पूरा कर लिया है और अब क्रिकेट का लियोनेल मेसी भी इसी रहा पर निकल गया है MS धोनी का भी इस बार आखरी IP ले और चेन्ने इस सूपर किंग्स अपने सीरो को लियोनेल मेसी की तरह ही चैंपियन वाली विदाई देना चाहती है इसलिए आगया है बड़ा फर्मान आख्शन से पहले रियक्शन वाला फर्मान विजेताओं की फॉच खड़ी करने वाला फर्मान और फर्मान में साफे की चाहे जितना पैसा लगाना पड़े लगाओ लेकिन इस धिगज को टीम में वापस लेकर आओ जी हाँ वापस दरसल 15 नवंबर 2022 को इंडियन T20 लीग की सभी फ्रेंचाइजी ने रिटेन और रिलीस किये गए खिलारियों की लिस्ट सौंपी है CSK की रिलीस करने वाले खिलारियों की सूची में इंगलिश ओल राउंडर सैम करन का भी नाम शामिल था दरसल सैम करन का IPL 2021 बेहद साधारन रहा था उन्होंने पिछले IPL में 9 मैचों में बल्ले से सिर्फ 56 रन बनाए और गेंट से भी करीब 10 की एकोनोमी से रन खर्चने के बाद भी सिर्फ 9 विकेटी जटक पाए इस साधारन प्रदर्शन को देखते भी माही ने उन्हें आउक्षन में डालने का फैसला किया लेकिन माही के साथ साथ CSK को अफसोस थब हुआ जब CSK से बाहर होते सैम करन ने वाल कप T20 में करिश्मा कर दिया छे मैचों में 11 की आउसत और 6.05 की एकुनामी से रन खर्चने के बाद 13 विकेट जटक मैन आफ दर टोर्नमेंट बन गए इस प्रदर्शन को देख CSK की आखे खुली की खुली रह गई और माही को भी अपने फैसले पर पच्च्टावा होने लगा लेहाजा अब CSK मैनेजविन की तरफ से आए हैं ऐसे संके जिनके चलते साम करन की बल्ले बल्ले होने वाली है CSK खेवें से ख़बर आ रही है कि MS धोनी किसी भी कीमत पर इंगलाइन के आल राउंडर साम करनको चेने टीम में वापस लाने में काफी दिल्चस्पी दिखा रहे हैं जिसकी पुष्टी करता है ये ट्वीट जिस एक स्पोर्ट्स जनलिस्त ने शेर किया है उनके इसाफ से MS धोनी किसी भी कीमत पर साम करन को चेने में वापस लाना चाहते हैं सैम करन ड्वेन ब्रावो की जगा लेंगे इसलिए MS धोनी ने टीम पैनेजमेंट को मिनी आॉक्षिन में सैम करन पर बड़ा दाव लगाने का निर्देश दिया है इस ट्वीट और MS धोनी की सैम करन में दिल्चिस्मी ने सैम करन की कीमत में कई गुना इजाफा कर दिया है जाहिर है अगर धोनी सैम को वापस लाना चाहते है तो IPL की बाकी की फ्रेंचाइजी उन्हें ऐसा करने से रोकेगी और इसका फाइदा सैम की बोली की रकम पर पड़ेगा मतलब साफ है कि अब की बार सैम करन हो सकते हैं IPL हिस्ट्री के सबसे महेंगे खिला रही है इस पर आपकी राय क्या है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं बीर रिपोर्ट भारत पॉस्टेट